जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नई वीडियो में, जिसमें हम आप लोगों के लिए लाए हैं साइंस यानी कि फिजिक्स की दोस्तों अंतिम क्लास है दोस्तों, जिसमें दोस्तों आज आपका पूरा साइंस जो है कि समाज भौतिक विज्ञान आपका दोस्तों पूरा कंप्लीट हो जाएगा। ये हमारी दोस्तों भौतिक विज्ञान फिजिक्स की दोस्तों अंतिम क्लास होने वाली है। तो एक बार आप सभी प्यारे दोस्त वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस क्लास में आ जाइएगा। अब आप लोगों के लिए दोस्तों बहुत ही ज़्यादा दोस्तों आज की क्लास इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों ये साइंस में हमारी फिजिक्स की दोस्तों अंतिम क्लास रहने वाली है। इसके बाद दोस्तों हमारा नया चैप्टर केमिस्ट्री दोस्तों स्टार्ट हो जाएगा। केमिस्ट्री में हम प्रवेश कर जाएंगे कल की वीडियो में। तो आज का दोस्तों क्लास बहुत ही शानदार रहने वाला है आपका पिछली क्लासों की अपेक्षा। तो एक बार आप लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग दोस्तों क्लास में आ सकें। और दोस्तों आप लोगों को बता दें कि दोस्तों भौतिक विज्ञान के बाद आपका कुछ नहीं बचा, केवल रसायन विज्ञान और बायोलॉजी बचा हुआ है। इसके बाद दोस्तों इस बुक जो है Yellow book आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएगी दोस्तों। अब आप लोगों की दोस्तों आज साइंस कंप्लीट हो जाएगी, भौतिक विज्ञान और केमिस्ट्री भी दोस्तों आपका बहुत ही छोटा सा चैप्टर है, जल्दी वो भी कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद आपका बायो बचा है, बस आपकी पूरी बुक दोस्तों पूरी कंप्लीट हो जाएगी। तो पहले तो आप लोग दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लास में आ सकें। और आपकी दोस्तों जो क्लास है वो रोज़ाना लाइव रात आठ आठ बजे आपकी teaching with anand Chauhan channel पर होती है। तो पहले आप लोग वीडियो को शेयर कर देंगे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए बिना बात किए हम आप बात करते हैं अपने सीधे टॉपिक पर। दोस्तों हम पिछली क्लास की बात करें तो पिछली क्लास में हमने दोस्तों क्या क्या पढ़ा था। जिन लोगों ने यदि पिछली क्लास को देखा होगा तो उन्हें पता होगा पिछली क्लास में दोस्तों हमने क्या पढ़ा था, पृष्ठ तनाव के बारे में, कार्य ऊर्जा और शक्ति के बारे में। तो यहाँ तक कि हमने चर्चा कर ली थी। और हमारा जो पॉइंट आ गया था वो कहाँ पर हम रुक गए थे दोस्तों, हमने पिछली क्लास को कहाँ पर स्टॉप किया था, ऊर्जा रूपांतरित करने वाले कुछ उपकरण, ऊर्जा रूपांतरित करने वाले कुछ उपकरण। यानी कि दोस्तों यहाँ से हमने आप लोगों की जो क्लास है दोस्तों वो ऑफ कर दी थी। और पिछली वीडियो में हमने यहीं तक दोस्तों आप लोगों को पढ़ाया था और वहीं से दोस्तों आपकी ये क्लास स्टार्ट हो रही है, क्योंकि हम आप लोगों को क्लास कैसी पढ़ाते हैं, पेज बाय पेज कंप्लीट करवाते हैं सॉल्यूशन। तो आज हम पढ़ेंगे दोस्तों ऊर्जा रूपांतरित करने वाले कुछ उपकरण। तो आप लोगों को भी दोस्तों कुछ इस प्रकार के ही नोट्स बनाने हैं। आपको एक तरफ लिखना है उपकरण और दूसरी तरफ ऊर्जा का रूपांतरण, कि कौन सा उपकरण जो है वो किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में परिवर्तित करता है, रूपांतरण करता है या बदलता है, परिवर्तित करता है। तो पहला पॉइंट दोस्तों आप देख पा रहे होंगे, ये आपका दोस्तों पूरा का पूरा जो चार्ट है आपका ये टेंथ क्लास में भी बना हुआ है और आपका ट्वेल्थ क्लास का भी है। तो आप लोगों को दोस्तों ये टेंथ और ट्वेल्थ की ही पूरी की पूरी फिजिक्स है। यदि आपने दोस्तों ट्वेल्थ की क्लास में फिजिक्स को बहुत ही शानदार तरीके से यदि आपने पढ़ा है तो मुझे नहीं लगता कि आपको फिजिक्स में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट होगी। आप लोगों को कभी भी फिजिक्स में कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी यदि आपने ट्वेल्थ में बहुत ही अच्छे से पढ़ा है, क्योंकि पूरा पोर्शन तो वही है आपका, बस समझने का तरीका ही थोड़ा सा अलग है। क्योंकि उसमें हम क्या लिखते थे एग्जाम में, ट्वेल्थ की क्लास में थ्योरी, और यहाँ पे क्या है आपका ऑब्जेक्टिव है। तो बस आपको अब ऑब्जेक्टिव, अब आपको थ्योरी थोड़ी याद करना है। हम लोग क्या करते थे ट्वेल्थ में, अरे भाई एक एक पेज के क्वेश्चन पूरा का पूरा एक एक पेज हम लोग याद करते थे फिजिक्स के लिए, करते थे कि नहीं करते थे? अब क्या है, हमको केवल एक लाइन, एक ऑप्शन ही तो याद करना है और हम वो भी नहीं कर पा रहे हैं, तो ये बहुत बड़ी बात है। तो आप लोग क्या कर सकते हो कि आप लोगों को अब तो आंसर जो है बिल्कुल छोटे-छोटे हैं, क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं पर उनके आंसर बहुत छोटे-छोटे हैं, तो आप आसानी से याद रख सकते हो। यदि आपने ट्वेल्थ में अच्छे से पढ़ा है तो आप लोग इस फिजिक्स को दोस्तों तुरंत आप लोग जो है ना, यदि आप कॉम्पिटिटिव की तैयारी करो तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी यदि आपने फिजिक्स अच्छे से पढ़ी है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं डायनेमो की। तो डायनेमो क्या है दोस्तों? डायनेमो जो होता है दोस्तों ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। एग्जामिनर कभी-कभी क्वेश्चन उठाता है दोस्तों कि बताइएगा कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन सा उपकरण परिवर्तित करता है या रूपांतरित करता है, तब आप हम डायनेमो का नाम लेते हैं, यानी कि डायनेमो। सेकंड आता है मोमबत्ती। मोमबत्ती क्या होती है दोस्तों? मोमबत्ती को आप यदि आप थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएं तो आप समझ सकते हो जो मोमबत्ती में जो मोम होती है वाइट कलर की, वो एक क्या है, एक वो रासायनिक पदार्थ है। क्या है दोस्तों? रासायनिक पदार्थ है। हम जब मोमबत्ती को दोस्तों जलाते हैं तो उसमें क्या नहीं है कि हम उसको कौन सी ऊर्जा देते हैं, एक रासायनिक ऊर्जा देते हैं। और जब रासायनिक ऊर्जा जब हम उसको, जैसे कि हमारा माचिस, माचिस जो होती है, माचिस में जो ब्लैक ब्लैक लगा रहता है उसको हम क्या बोलते हैं, वो रेड फास्फोरस होता है, जिससे चिंगारी निकलती है, आग बनती है, वो आपका रेड फास्फोरस होता है, वो आपका एक केमिकल पदार्थ है, रासायनिक पदार्थ है। यानी हम रासायनिक ऊर्जा को किसमें बदलते हैं, प्रकाश में। क्योंकि दोस्तों जब हम मोमबत्ती जलाएंगे तो उसमें रोशनी निकलेगी, तो यानी कि वो प्रकाश हो गया। और जो रोशनी होती है वो कैसी होती है, गर्म होती है, हीट होती है ना, तो यानी कि दोस्तों वह रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरित करता है। समझ में आया आपको? मोमबत्ती वो होती है, वो आपकी एक रासायनिक पदार्थ होता है, और मोमबत्ती को जब हम जलाते हैं रासायनिक ऊर्जा से वो आपको प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरित करता है। क्लियर? चलिए अगला आता है माइक्रोफोन। माइक्रोफोन क्या होता है दोस्तों? माइक्रोफोन जो होता है दोस्तों एक ये आपकी ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। किसको? ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। और वहीं पे एक होता है आपका दोस्तों लाउड स्पीकर, ये आपका विद्युत करंट, करंट से चलता है। जब इसमें हम दोस्तों विद्युत ऊर्जा प्रवाहित करते हैं तो उससे क्या होती है, हमें ध्वनि ऊर्जा प्राप्त होती है। यानी कि विद्युत ऊर्जा हमने दी इसको और ध्वनि ऊर्जा में क्या हो गया, रूपांतरित हो गया। तो ये आपका क्या हो जाता है, लाउड स्पीकर। क्लियर? अब कोई स्पीकर होता है, वूफर हुआ, हम उसमें क्या करते हैं, जब लाइट आती है तभी तो उसको बजाते हैं। जब आपको उसमें विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो अपना ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं, तब जाके उसमें आवाज़ निकलती है। यानी वहाँ पे कौन सी प्रक्रिया होगी, तो वहाँ पे आपकी जो प्रक्रिया हुई विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करना। क्लियर? चलिए अगला पॉइंट है आपका सोलर सेल। सोलर सेल क्या होती है दोस्तों, जिसको हम बोलते हैं सौर ऊर्जा। जो आपके पैनल होते हैं, जो आपका दोस्तों कभी आप लोगों ने दोस्तों मैंने ट्वेल्थ की क्लास में पढ़ा था, अभी भी मुझे मालूम है, जो आपका सौर ऊर्जा का जो पैनल होता है, पैनल जो होता है, आप यदि इसमें देखेंगे तो वो ब्लैक कलर का होता है। ब्लैक कलर के उसमें खांचे से बने हुए होते हैं, खांचे से बने होते हैं ब्लैक कलर के। तो उसमें जो ब्लैक कलर का जो पदार्थ होता है उसको हम बोलते क्या है? कभी आपने अनुमान लगाया? कभी भी आपने कभी भी इस पॉइंट के बारे में आपने कभी भी सोचा कि जो आपकी सौर ऊर्जा की जो प्लेट होती है, सौर ऊर्जा की जो प्लेट होती है, उसमें जो काला काला सा पदार्थ लगा रहता है, तो काली ही क्यों होती है सौर ऊर्जा? सौर ऊर्जा की प्लेट को हल्का काला क्यों रखते हैं और काला जो होता है वो होता क्या है? कभी आपने अनुमान नहीं लगाया होगा। उसको हम हरा भी तो कर सकते हैं, पीला भी कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि दोस्तों जो सोलर सेल होता है, जो सौर ऊर्जा होती है, उसमें जो ब्लैक कलर का जो पदार्थ होता है वो कोई पदार्थ नहीं होता है, वो आपका गैलियम आर्सेनाइड होता है। क्या होता है? गैलियम आर्सेनाइड नामक एक पदार्थ होता है जो कि सौर ऊर्जा यानी कि सूर्य से आने वाली जो किरणें होती हैं उनको दोस्तों क्या करती है, उससे हमें विद्युत ऊर्जा करंट उत्पन्न कराती है। यदि आप सौर ऊर्जा के दोस्तों पैनल लगवा लेते हैं, आठ दस पैनल यदि आपने लगवा लिए तो क्या हो जाएगा, आपके देश में सूर्य की जब किरण पड़ेंगी ना तो उससे दोस्तों बहुत मात्रा में विद्युत ऊर्जा प्राप्त होगी। और उसमें हम क्या-क्या कर सकते हैं, आप अपना रेफ्रिजरेटर भी चला सकते हो, कूलर भी चला सकते हो, पंखा हुआ, टीवी हुआ, बल्ब हुआ, ये आप सब कुछ चला सकते हो। समझ रहे हो? यदि आपकी एक दो दिन धूप भी नहीं निकलेगी फिर भी आपका काम चल जाएगा लगभग, समझ रहे हो? तो ये आपका क्या, एक सोलर सेल होता है जो कि गैलियम आर्सेनाइड होता है, जो कि आपके सूर्य के प्रकाश को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। अगला आता है दोस्तों ट्यूबलाइट। ट्यूबलाइट क्या होता है? ये दोस्तों विद्युत ऊर्जा है और इस प्रकाश ऊर्जा। ट्यूबलाइट आप लोगों ने देखी होगी, जब उसमें हम करंट लगाते हैं तभी तो उसमें दोस्तों रोशनी आती है, तभी तो हमें प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होता है वो। नेक्स्ट है विद्युत मोटर। विद्युत मोटर क्या होता है दोस्तों? ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। सितार, सितार तो आप लोगों ने देखा होगा, यह क्या होता है उसमें दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यांत्रिक यानी कि दोस्तों जो सितार होता है उसमें हम जब उसको बजाते हैं तो उसमें हमें कौन सी ऊर्जा प्राप्त होती है, वो उसमें हमें ध्वनि ऊर्जा प्राप्त होती है। नेक्स्ट यदि हम बात करते हैं विद्युत बल्ब की, तो विद्युत बल्ब आप लोगों ने देखे होंगे, जब लाइट आती है तभी तो बल्ब जलते हैं। आप जैसे मान लेते हैं आपके पास कोई हंड्रेड वाट का जो तो दस रुपये का जो बल्ब आता है हंड्रेड वाट का, जो हमें येलो टाइप की रोशनी देता है, वो आपका एक विद्युत बल्ब होता है। जब उसमें दोस्तों हम करंट प्रवाहित करते हैं, विद्युत धारा जाती है, तब वो हमें किस कौन सी ऊर्जा देता है, प्रकाश ऊर्जा देता है। और प्रकाश के साथ साथ वो हमें कौन सी ऊर्जा देता है, वो दोस्तों हमें ऊष्मा ऊर्जा भी देता है, क्योंकि दोस्तों बर्फ बल्ब जो होता है ना वो थोड़ी देर बाद गर्म हो जाता है, तो यानी हीट देता है, तो प्रकाश भी देता है, साथ में हमें ऊष्मा ऊर्जा भी दे रहा है। विद्युत सेल जो कि रासायनिक ऊर्जा को दोस्तों हमें विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, रासायनिक ऊर्जा को किसमें, करंट में दोस्तों जो है परिवर्तित करते हैं। जो सेल होता है, सेल जैसे आप लोगों ने देखा होगा, जो सेल होता है ना वो एक आपका रासायनिक पदार्थ से बना होता है, उसमें ब्लैक टाइप का कोक टाइप का भरा रहता है, वो आपका क्या है, वो एक रासायनिक पदार्थ है और उसको हमें किसमें परिवर्तित करते हैं, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। हम सेल जो है दोस्तों घड़ियों में डालते हैं तो घड़ी भी चलने लगती है।
सेल के लिए दोस्तों पहले हम जो हमारा रेडियो होता था उसमें भी हम सेल डालते थे। जब हम सेल डालते थे जो आपको विद्युत सेल वो एक रासायनिक केमिकल पदार्थ से बना होता है, तब उसमें दोस्तों आपकी करंट जाता था और वो रेडियो बजने लगता था, समझ रहे हो। तो ये आपके किसके उदाहरण, ये विद्युत सेल के हैं जो कि रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा यानी कि करंट में दोस्तों रूपांतरित करता है। मुझे नहीं लगता कि ऐसा इसमें क्लास में कोई भी कैंडिडेट होगा जिसको यहाँ तक कि जो 10 पॉइंट हैं ऊर्जा को रूपांतरित करने वाले उपकरण के बारे में जो कि मैंने अभी आपको बताया है, मुझे नहीं लगता कि ऐसा कैंडिडेट कोई भी होगा जिसको समझ में ना आया हो। कोई समझ में ना आया हो तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर पूछिएगा, थम्सअप कीजिएगा आप लोग यदि यहाँ तक आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हुई हो। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट दोस्तों हमारा स्टार्ट होता है अपकेंद्रीय बल के उदाहरण। यहाँ से अब हम पढ़ेंगे दोस्तों अपकेंद्रीय बल के बारे में। अपकेंद्रीय बल के कौन-कौन से दोस्तों उदाहरण हैं। पहला है दोस्तों कपड़ा सुखाने की मशीन। कौन सा दोस्तों? कपड़ा सुखाने की मशीन दोस्तों, फर्स्ट पॉइंट समझिएगा, कपड़े सुखाने की मशीन ये आपकी अपकेंद्रीय बल का उदाहरण है। दूध से मक्खन निकालने की मशीन, दूध से जब हम दोस्तों मथानी जिसको बोलते हैं मखानी, उससे हम क्या करते हैं मक्खन निकालते हैं। जब उसको नहीं मट्ठा फेरते हैं तो उससे क्या दोस्तों मक्खन निकलता है। तो वो अभी आपका दोस्तों अपकेंद्रीय बल पर ही निर्भर करता है। एग्जामिनर कभी-कभी एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ देता है कि दूध से मक्खन निकालने की मशीन किस पर निर्धारित है, अपकेंद्रीय बल पर निर्धारित, याद रखिएगा। अगला पॉइंट है, चलिए दोस्तों अगला पॉइंट पर हम चलते हैं। अगला है दोस्तों कि किसी बल द्वारा किसी पिंड को किसी अक्ष के परितः घुमाने के प्रभाव को उस बल का बल आघूर्ण कहते हैं और यह एक अदिश राशि है। दोस्तों बल आघूर्ण किसे कहते हैं? तो बल आघूर्ण दोस्तों एक कैसी राशि? तो बल आघूर्ण एक सदिश राशि है। बा आया ना, मैं आपको बताता हूँ बा, जिसमें मैक्सिमम आपके बा वाले वर्ड आते हैं वो अधिकतम दोस्तों आपके सदिश राशि के ही होते हैं। लेकिन कुछ आपके एक्सेप्शन भी हैं, अपवाद भी हैं, जिनमें आपके बा वर्ड भी आएंगे लेकिन वो आपकी राशि कैसी होगी, अदिश होगी। जैसे कि दाब, दाब एक आपकी अदिश राशि है जबकि बल एक सदिश राशि है। बा तो दाब में भी आया और बा बल में भी आया। तो किसी बल द्वारा जब किसी पिंड के अक्ष के परता घुमाने के प्रभाव को, कोई भी पिंड है, मान लिया कोई पिंड दिया आप उसके अक्ष के परता घूम रहे हो तो वो घुमाने का जो प्रभाव है वो आपका क्या कहलाता है, बल आघूर्ण कहलाता है और यह एक आपकी सदिश राशि है। और कभी-कभी एग्जाम में पूछता है कि बल आघूर्ण का मात्रक क्या होता है, तो न्यूटन इंटू मीटर होता है, न्यूटन मीटर होता है बल आघूर्ण का मात्रक, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है एक ऐसा साधन जिसके माध्यम से किसी भी कार्य की सुविधा, सरलता और कम समय में किया जा सकता है, उसे हम दोस्तों सिंपल मशीन या सरल मशीन कहते हैं। और यह बल आघूर्ण के सिद्धांत पर कार्य करती है, जैसे कि उत्तोलक, घिरनी, आनत तल, स्क्रू जैक आदि। दोस्तों कोई भी एक ऐसा साधन जिसके माध्यम से कार्य को हम सुविधापूर्वक, सरलता से और कम समय में कर सकते हैं, वो आपकी कौन सी मशीन कर सकती है, वो सरल मशीन कर सकती है, जो कि बल आघूर्ण के सिद्धांत पर कार्य करती है। और बल आघूर्ण एक कैसी राशि है, सदिश राशि है, जिसका मात्रक न्यूटन इंटू मीटर होता है। जैसे कि आपको उत्तोलक हुआ, घिरनी हुआ, आनत तल, स्क्रू जैक, ये आपको कुछ प्रमुख उदाहरण दिए गए हैं। अगला है उत्तोलक एक सीधी या टेढ़ी छड़ होती है दोस्तों, जो किसी निश्चित बिंदु के चारों ओर स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है। अब आप लोग सोच रहे हैं कि उत्तोलक क्या होता है। दोस्तों उत्तोलक एक सीधी एक सीधी छड़ भी हो सकती है और एक टेढ़ी छड़ भी हो सकती है, उसे हम बोलते हैं उत्तोलक, जो किसी भी निश्चित बिंदु के चारों ओर स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है, वो आपका कहलाता है उत्तोलक। और उत्तोलक को हम इंग्लिश में बोलते हैं दोस्तों लीवर। और उत्तोलक के दोस्तों तीन बिंदु होते हैं, आलंब, अयास और भार। आलंब, अयास और भार। उत्तोलक के दोस्तों यदि प्रकार पूछा जाए तो प्रकार होते हैं प्रथम श्रेणी का उत्तोलक, द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक और तृतीय श्रेणी का उत्तोलक। बात करी जाए कि प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में कौन कौन से आते हैं, तो प्रथम श्रेणी के उत्तोलक की यदि बात करते हो, प्रथम श्रेणी में आता है आपका दोस्तों कैंची आ जाता है। क्या आ जाता है दोस्तों? कैंची। कैंची जो दोस्तों आपका किस श्रेणी का उत्तोलक है? प्रथम का। पिलास हुआ, सिंडासी हुआ, कील, उखाड़ने की मशीन, ससी हुआ, झूला, साइकिल का ब्रेक हुआ, हेडपंप, ये सभी दोस्तों आपके प्रथम श्रेणी के उत्तोलक के उदाहरण हैं। द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में कौन कौन से आ जाते हैं? सरौता हुआ, नींबू निचोड़ने की मशीन हुआ, एक पहिए की कूड़ा ढोने की गाड़ी, ये सभी आपके द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक के उदाहरण हैं। अगला आता है तृतीय श्रेणी के उत्तोलक कौन कौन से होते हैं, तो तृतीय श्रेणी के उत्तोलक आपके दोस्तों चिमटा हुआ, मनुष्य का हाथ, बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु का आकार, आकृति, अवस्था को परिवर्तित कर सकता है, उसको हम दोस्तों क्या कहते हैं? बल का किसी वस्तु के आकार को या आकृति अवस्था को परिवर्तित करता है, वो तृतीय श्रेणी का उत्तोलक होता है। जैसे कि बल के प्रकार आपके कौन कौन से हो गए? गुरुत्वाकर्षण बल हुआ, विद्युत चुम्बकीय बल हुआ, प्रबल नाभिकीय बल हुआ और दुर्बल नाभिकीय बल हुआ। प्रबल का अपोजिट होता है दुर्बल, सबल का भी हो जाता है दुर्बल, सबल का निर्बल और प्रबल का दुर्बल, ये आपका अपोजिट होता है। तो प्रबल नाभिकीय बल और दुर्बल नाभिकीय बल। क्लियर? चलिए, तो आपको यहाँ तक की बातें समझ में आ गई होंगी। प्रथम श्रेणी के उत्तोलक कौन कौन से होते हैं, द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक कौन से होते हैं और तृतीय श्रेणी के उत्तोलक कौन कौन से होते हैं। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला पॉइंट है दोस्तों हमारा कि किसी कार्यकर्ता के कार्य करने की दर को हम क्या कहते हैं? शक्ति कहते हैं। या यहाँ पे दोस्तों परिभाषा किसकी? ये दोस्तों शक्ति की परिभाषा दी गई। शक्ति क्या है? शक्ति को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पावर बोलते हैं। पावर बोलते हैं ना शक्ति को, पावर, शक्ति, ताकत। तो किसी की, तो कहा गया है, पहला पॉइंट दिया कि किसी कार्यकर्ता की कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। या हम बोल सकते हैं कि, कि कोई किसी कार्य को जब हम करते हैं तो किसी कार्य को करने की दर को हम शक्ति कहते हैं। और शक्ति का यदि ऐसा ही मात्रक पूछा जाए तो शक्ति का दोस्तों ऐसा ही मात्रक होता है वाट। और वाट को हम किससे प्रदर्शित करते हैं? डब्ल्यू से, क्योंकि वाट ऐसे तो लिखते हैं W A double T, watt. तो इसको हम फिर किससे प्रदर्शित करते हैं? डब्ल्यू से डिनोट करेंगे। तो शक्ति बराबर क्या होता है दोस्तों? कार्य बटे समय। शक्ति हमारी पी पावर वाट, शक्ति का मात्रक कार्य का मात्रक, शक्ति का मात्रक वाट हो गया तो डब्ल्यू हो जाएगा हमारा वर्क और टी हो जाएगा हमारा समय, टाइम, यानी कि P बराबर W अपॉन T, जहां P हमारा पावर शक्ति है, W वर्क किया गया कार्य और T समय। आप खुद से भी निकाल सकते हो शक्ति बराबर कार्य बटे समय क्या है। यदि आपको परिभाषा मान लेते याद नहीं है, मान लिया थोड़ी देर के लिए याद नहीं है, आपको केवल इतना याद है शक्ति बराबर कार्य बटे समय या P बराबर W अपॉन T, तो आप निकाल सकते हो। कैसे कि किसी कार्य को W यानी कि वर्क, किसी कार्य को करने की दर की दर की शक्ति को या कार्य करने की दर की शक्ति को जो समय लिया गया है या कार्य करने के समय को हम क्या कहते हैं, शक्ति, पावर कहते हैं। आप दोस्तों परिभाषा को इस फॉर्मूले से भी निकाल सकते हो। अगला दोस्तों हमारा पॉइंट स्टार्ट होता है गुरुत्वाकर्षण के बारे में कि गुरुत्वाकर्षण के बारे में किसने बताया, गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया, गुरुत्वाकर्षण क्या होता है जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ग्रेविटेशन। चलिए बात करते हैं दोस्तों गुरुत्वाकर्षण के बारे में। सोलह सौ छियासी में सर्वप्रथम न्यूटन ने बताया किन्हीं दो कणों के बीच लगने वाला आकर्षण बल उन कणों के द्रव्यमानों के समानुपाती तथा उसके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जैसा कि न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियमानुसार F बराबर capital G M one M two upon R square, F बराबर capital G M one M two upon R square, जो कि न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम के अनुसार ये निकलता है, जहां पर हमारा कैपिटल जी क्या है, एक नियतांक होता है और जिसे सर्वात्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कहते हैं, जिसका मान छः दशमलव छः सात गुणे दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर या प्रति किलोग्राम स्क्वायर होता है। न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर होता है, जो कि आपके न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियमानुसार होता है। क्लियर। अगला पॉइंट है हमारा, अगला पॉइंट दोस्तों हमारा स्टार्ट होता है यहाँ से, गुरुत्व वह आकर्षण बल होता है। गुरुत्व क्या होता है? गुरुत्व दोस्तों वह आकर्षण बल होता है जिसके कारण पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है, जिसे हम ग्रेविटी बोलते हैं, जिसको हम गुरुत्वाकर्षण बोलते हैं, ग्रेविटी बोलते हैं। क्योंकि गुरुत्व वह आकर्षण बल, क्योंकि गुरुत्व में क्या होता है, गुरुत्व को क्या होता है, गुरुत्व दोस्तों वह होता है जो जो चीज़ अपनी ओर आकर्षित करती है, तभी तो इसको हम बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण, यानी गुरुत्व का आकर्षण बल जिसके कारण पृथ्वी किसी वस्तु को अपने केंद्र की ओर खींचती है, उसको हम गुरुत्व कहते हैं। और इस बल के द्वारा जो त्वरण जो त्वरण उत्पन्न होता है उसको हम गुरुत्व जनित त्वरण स्मॉल जी से प्रदर्शित करते हैं, यानी कि गुरुत्व जनित त्वरण कहते हैं। और गुरुत्व जनित त्वरण क्या होता है, स्मॉल जी। अगला है गुरुत्व जनित त्वरण में परिवर्तन। ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं क्या लिखा है, गुरुत्व जनित त्वरण में परिवर्तन, क्योंकि इसको स्मॉल जी से डिनोट किया गया है। इसमें बताया गया कि पृथ्वी की सतह से ऊपर या नीचे जाने पर गुरुत्व जनित त्वरण का मान बढ़ता है। गुरुत्व जनित त्वरण का मान बढ़ेगा यदि हम ऊपर से या नीचे जाएं, और ध्रुवों पर गुरुत्व गुरुत्व जनित त्वरण का मान अधिकतम मैक्सिमम रहेगा। ध्रुवों पर गुरुत्व जनित त्वरण का मान कैसा रहेगा, अधिकतम रहेगा। और यदि बात की जाए भूमध्य रेखा की, तो भूमध्य रेखा पर गुरुत्व जनित त्वरण का मान दोस्तों न्यूनतम रहेगा। कैसा रहेगा? स्मॉल जी का मान सबसे कम रहेगा। और यदि पृथ्वी के घूर्णन गति कम हो जाती है तो गुरुत्व जनित त्वरण का मान बढ़ेगा, और यदि पृथ्वी के घूर्णन गति बढ़ने बढ़ जाती है तो गुरुत्व जनित त्वरण का मान घटेगा। यानी कि घटेगा तो बढ़ेगा और बढ़ेगा तो घटेगा, जस्ट अपोजिट है गुरुत्व जनित त्वरण। जब पृथ्वी की घूर्णन गति घटेगी तो गुरुत्व जनित त्वरण का मान बढ़ेगा, और यदि पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ेगी तो गुरुत्व जनित त्वरण का मान घटेगा। क्लियर? चलिए अगला है लिफ्ट में पिंड का भार, weight of a body lift. आप लोगों ने दोस्तों ट्वेल्थ की क्लास में बहुत सारे क्वेश्चन पढ़े होंगे लिफ्ट के बारे में कि हम जब लिफ्ट में चढ़ते हैं, लिफ्ट में जब हम खड़े, जब हम लिफ्ट में जाते हैं, जब ऊपर की ओर जाते हैं तो हमें बाहर कैसा महसूस होता है, जब लिफ्ट नीचे धीरे धीरे आती है तो हमें बाहर कैसा महसूस होता है, अचानक से ऊपर जाती है तो बाहर का महसूस कैसा होता है। तो ये दोस्तों हम आप लोगों से इसके बारे में बताते हैं। इसमें काफ़ी लोगों का कन्फ्यूजन रहता है, तो आज के इस वीडियो में आप लोगों का कोई भी कन्फ्यूजन रहने वाला नहीं है। बस आप इस वीडियो को शुरू से कंप्लीट देख लीजिए, क्योंकि आज ये फिजिक्स की दोस्तों हमारी अंतिम क्लास होने वाली है। पहला पॉइंट दोस्तों दिया गया है, यदि नीचे उतरते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो वह मुक्त पिंड की भांति नीचे गिरती है और ऐसी स्थिति में लिफ्ट में स्थित पिंड का भार वजन जो होता है दोस्तों शून्य हो जाता है, यदि लिफ्ट की जो डोरी अचानक से टूट जाती है तब। सेकंड है, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है, कैसी दोस्तों ऊपर की ओर जाती है और लिफ्ट में स्थित पिंड का भार उसे बढ़ा हुआ प्रतीत होता है। आप जब भी लिफ्ट में जाएंगे और यदि आप लिफ्ट से आप जैसे कि फर्स्ट फ्लोर से आपने पूछ सोचा कि मैं टेंथ फ्लोर पर जाना चाहता हूँ, तो फर्स्ट से जब आप नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे तो आपको अपना जो वजन है वो दोस्तों बढ़ा हुआ प्रतीत, बढ़ा हुआ समझ में, बढ़ा हुआ महसूस होगा, ठीक है। और इसके बाद यदि लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर या नीचे गति करती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड के भार में कोई भी परिवर्तन प्रतीत नहीं होगा, आप जैसा महसूस कर रहे हैं अब वैसा ही नॉर्मली से आपका महसूस होगा। और यदि लिफ्ट दोस्तों नीचे की ओर आती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार दोस्तों कम घटा हुआ प्रतीत होगा। यदि आप दसवीं मंजिल से आप पहली मंजिल से आते हैं लिफ्ट से तो आप समझ जाइएगा आपका जो वजन है दोस्तों आपको ऐसा लगेगा कि मेरा वजन जो है दोस्तों कम हो गया है। क्लियर। पांचवा पॉइंट है, यदि लिफ्ट के नीचे उतरते समय लिफ्ट का त्वरण गुरुत्वीय त्वरण से अधिक हो जाता है तो लिफ्ट में स्थित पिंड उसकी फर्श से उठकर उसकी छत से जा लगेगा। दोस्तों लिफ्ट में काफ़ी कुछ हो सकता है, काफ़ी कुछ हो सकता है। यदि लिफ्ट के नीचे उतर रही है और उस समय लिफ्ट का जो त्वरण है वो गुरुत्वीय त्वरण से अधिक हो जाता है तो लिफ्ट में जो स्थित जो पिंड होता है ना वो उसकी फर्श से उठकर जाकर उसके जो लेंटर होता है ना छत, उस पर जा लगेगा, टकरा जाएगा उस पर। अगला है दोस्तों ग्रहों के गति से संबंधित केपलर का नियम। दोस्तों एग्जामिनर कभी कभी पूछ देता है, बताइएगा ग्रहों संबंधी नियम किसने दिया था, ग्रहों संबंधित नियम किसने दिया, तो आपका जवाब हो जाएगा केपलर ने दिया था। और पूछा जाता है कि केपलर ने किसका नियम दिया था, तो पूछा जाता है ग्रहों संबंधित विषयों के बारे में केपलर ने बताया था, जिसको बोलते हैं केपलर का नियम। सभी ग्रह सूर्य के, यहाँ पर दोस्तों सूर्य लिखा है, सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार कक्षा, जिसको बोलते हैं इलिप्टिकल ऑर्बिट, में परिक्रमण करते हैं, घूमते हैं तथा कक्षाओं के एक फोकस पर सूर्य स्थित होता है।
और सेकंड पॉइंट है कि सभी ग्रह का क्षेत्रीय वेग नियत रहता है। इसका प्रभाव यह होता है कि जब ग्रह सूर्य के निकट होता है तो उसका वेग बढ़ जाता है और जब दूर होता है तो उसका वेग कम हो जाता है। यदि बात पूछा जाए कि सूर्य के निकटतम ग्रह कौन सा है तो आप सभी को पता होना चाहिए सूर्य के निकटतम ग्रह कौन सा है दोस्तों, बुध। बुध जो है दोस्तों वो सूर्य के सबसे निकटतम ग्रह है। क्लियर? चलिए यहाँ तक की बात समझ में आ चुकी होगी। अगले पॉइंट पे चलते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट है, जो ग्रह सूर्य से जितनी अधिक दूरी पर होगा, कोई भी ग्रह हो, यदि वह सूर्य से अधिकतम दूरी पर होगा तो उसका परिक्रमण काल उतना ही अधिक होगा। जो सूर्य के जितना समीप होगा उसका परिक्रमण काल उतना ही कम होगा। देखिए आप इस क्वेश्चन को समझिएगा, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? आप सभी को पता है कि सब सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा, बुध हो गया। ठीक है, बुध हो गया। और जो ग्रह सूर्य के जितना समीप होगा यानी कि निकट होगा उसका परिक्रमण काल उतना ही कम होगा। अब एग्जामिनर कितना दिमाग लगा सकता है, समझिएगा। एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा कि वह कौन सा ग्रह है जिसका परिक्रमण काल सबसे कम होता है, वह कौन सा ग्रह है जिसका परिक्रमण काल सबसे कम होता है। अब ऐसा क्वेश्चन तो आपकी किताब में भी नहीं दिया है, तो आप क्या कहोगे ये तो क्वेश्चन मैंने पढ़ा ही नहीं था। अब पढ़ा क्या है आप लोगों ने, यहाँ पर यदि थोड़ा सा भी दिमाग लगाया होता तो आप ये क्वेश्चन यदि एग्जाम में आता तो आप लोग दोस्तों इसे तुरंत कर देते। गलत तो कभी कर ही नहीं सकते क्योंकि आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा है। यदि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि सूर्य के नज़दीक जो भी ग्रह होगा उसका परिक्रमण काल उतना ही कम होगा, तो आप समझ जाएंगे कि बुध तो सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह है, सबसे समीप है, तो हंड्रेड नहीं पूरे दो सौ परसेंट निश्चित है कि उसका परिक्रमण काल उतना ही कम होगा। क्लियर? तो आप कभी लोग कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। तो कौन सा है वह ग्रह जिसका परिक्रमण काल सबसे कम है? तो बुध। अगला पॉइंट है, ग्रहों की परिक्रमा करने वाले आकाशीय पिंडों को क्या बोलते हैं? उपग्रह कहते हैं। और उपग्रह को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सैटेलाइट। जो आसमान में जो हमारे आकाशीय पिंडों को क्या कहते हैं? उपग्रह कहते हैं, जो कि ग्रहों की जो परिक्रमा करने वाले जो होते हैं सैटेलाइट होते हैं, वो हमें क्या करते हैं दोस्तों, जो हमारी टीवियाँ चलती हैं, हमें दोस्तों जो मौसम के बारे में जो जानकारी मिलती है वो उसी से किससे मिला मिलती है? वो हमें सैटेलाइट से ही मिलती है। अगला है, उपग्रह अपनी कक्षा में पृथ्वी का एक चक्कर कितने समय में, जितने भी समय में लगाता है उसे हम उसका एक परिक्रमण काल कहते हैं। दोस्तों उपग्रह जो भी होता है वो अपनी कक्षा में पृथ्वी का यदि एक चक्कर जितने समय में लगाता है उसको हम क्या बोलते हैं? परिक्रमण काल कहते हैं। नेक्स्ट है, भूस्थित उपग्रहों का प्रयोग मौसम पूर्वानुमान। देखिए मैंने आपको बताया ना, भूस्थित उपग्रह यानी कि जो सैटेलाइट होते हैं वो आपके दोस्तों मौसम के बारे में बताते हैं। और भूस्थित उपग्रहों का प्रयोग विमान चालक हुआ अंतरिक्ष कार्यक्रमों में भी किया जाता है। क्लियर? चलिए अगला है, वह न्यूनतम वेग जिससे किसी वस्तु को पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर फेंकने पर वस्तु के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाती है तथा पृथ्वी पर वह कभी लौट कर नहीं आती, उसको हम पलायन वेग कहलाते हैं, एस्केप वेलोसिटी। एस्केप वेलोसिटी यानी कि कोई भी वस्तु है वह पृथ्वी की सतह सीधे आपने ऊपर की ओर फेंकी और वह गुरुत्व क्षेत्र को पार कर गई तो वह पृथ्वी पर दोस्तों कभी भी लौट कर नहीं आती है। तो यानी कि उसका पलायन वेग हो जाता है, एस्केप वेलोसिटी। और पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान कितना होना चाहिए, ये काफ़ी बार एग्जामिनर पूछता है। तो ये हमेशा याद रखिएगा, पृथ्वी का पलायन वेग होता है ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड, ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकेंड। और पलायन वेग को हम कैपिटल वी और ई से प्रदर्शित करते हैं, तो वी ई बराबर हो जाएगा under root two G M E upon R E. ये आपका दोस्तों पलायन वेग का फॉर्मूला हो जाएगा, जो कि ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड इसका मान होता है। इसका मान हमेशा याद रखिएगा, कभी कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों को, इसका मान बहुत बार एग्जामिनर पूछता है। अगला है, पलायन वेग पिंड के द्रव्यमान पर निर्भर करता है या नहीं करता, तो आप बताइए कि निर्भर नहीं करता है। न्यूटन के द्वितीय नियम के अनुसार यदि किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होती है तथा संवेग परिवर्तन उसी दिशा में होता है जिस दिशा में बल आरोपित किया जाता है। किसी वस्तु पर आरोपित बल एफ, कैपिटल एफ, उस वस्तु के द्रव्यमान स्मॉल एम और त्वरण अल्फा के गुणनफल के बराबर होता है, तो न्यूटन की गति के दूसरे नियम के अंतर्गत न्यूटन का तृतीय गति के नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। यदि बात की जाए तृतीय गति के नियम के उदाहरण है जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा, जैसे कि रॉकेट को उड़ाने में, रॉकेट को उड़ाने में हम न्यूटन के किस गति का प्रयोग करते हैं, गति के तृतीय नियम का। नाव के जल में चलाने के लिए जो पानी के पीछे की ओर धकेलता है वो किस नियम पर निर्धारित है, न्यूटन के तृतीय नियम पर। बंदूक से चलने वाली गोली चलाने वाले को पीछे की ओर झटका सा लगता है, तो वो दोस्तों क्या, ये भी आपके न्यूटन के गति विषयक तृतीय नियम का उदाहरण है। कुएं में रस्सी द्वारा पानी खींचा जाता है और यदि अचानक से रस्सी टूट जाती है तो रस्सी खींचा हुआ मनुष्य पीछे की ओर गिर जाता है, ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों ये भी आपका न्यूटन का गति विषयक तृतीय नियम का ही उदाहरण है। अगला पॉइंट है कि किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहते हैं। जब कोई बड़ा वेग किसी वस्तु पर थोड़े समय के लिए कार्य करता है तो बल तथा समय अंतराल के गुणनफल को उस बल का आवेश कहते हैं। जैसे कि आवेग बराबर क्या होता है, बल गुणे समय अंतराल इक्वल संवेग में परिवर्तन। आवेग बराबर बल गुणे समय अंतराल बराबर संवेग में परिवर्तन, जिसको हम बोलते हैं, आपका यदि बात की जाए सेंट्रिपेटल फोर्स, जिसको आप केंद्रीय बल कहते हैं। वृत्तीय पथ में गति करने वाले कण पर एक बल कार्य करता है जिसकी दिशा सदैव वृत्त के केंद्र की ओर होती है, उसे अभिकेंद्रीय बल कहते हैं, सेंट्रिपेटल फोर्स। ये आप याद रखिए कि वृत्त के केंद्र की ओर जो भी होगा वो आपका अभिकेंद्र होगा, यानी केंद्र के ओर दोस्तों क्या हो जाएगा, आकर्षित होगा, जिसको हम अपकेंद्रीय बल कहते हैं। यहाँ तक की बात समझ में आ चुकी होगी, तो अगले पॉइंट पे चलते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट है हमारा, अगला पॉइंट है अभिकेंद्रीय बल के कुछ उदाहरण हैं दोस्तों, जिससे आप आसानी से समझ सकते हैं। परिभाषाएं से हमें कम समझ में आता है, एग्जामिनल एग्जाम्पल जब हम बताते हैं तब आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा। पहाड़ों पर बनी सड़कों का बाहरी भाग ऊपर की ओर उठा रहता है और सड़क पर चलने वाली गाड़ियां अपने आप केंद्र की ओर झुक जाती हैं। इसी कारण दोस्तों पहाड़ों पर जो सड़कें जो होती हैं ना, ऊपर नीचे ऊपर उठी हुई दोस्तों बनाई जाती हैं। आकाश में उड़ता हुआ हवाई जहाज जब क्षैतिज वृत्ताकार पथ पर मुड़ता है तो वह तिरछा होकर अपकेंद्रीय बल प्राप्त कर लेता है। आप लोगों ने दोस्तों कभी भी फाइटर जेट या हवाई जहाज को जब भी आपने आसमान में उड़ता हुआ देखा होगा, जब वो दोस्तों मुड़ता है ना, जब वो मोड़ लेता है तो दोस्तों वो हल्का सा तिरछा हो जाता है, उसके जो डैने होते हैं, पंखे होते हैं, वो हल्का सा तिरछा हो जाता है और आपका दोस्तों हल्का सा तिरछा हो जाता है, जो घूमता हुआ जाता है, फिर वहाँ से दोस्तों आपका बैक हो जाता है। तो वो आपका दोस्तों वहाँ पर कौन सा वो तिरछा होना क्या कह रहा था, वो भी दोस्तों एक अपकेंद्र बल का उदाहरण है, जिस कारण जो दोस्तों आपका हवाई जहाज होता है या फाइटर जेट होता है वो दोस्तों मुड़ जाता है। क्लियर। जैसे मान लेते हैं आपका कोई जहाज़ है, ठीक है, मान लिया ये आपका कोई जहाज़ है, ये आपका जैसे कोई जहाज़ है, अब ये सीधा जा रहा है, जब ये मुड़ेगा ना तो इसके डैने कुछ इस, इस टाइप से हो जाएंगे दोस्तों, हल्का सा तिरछा हो जाएगा ये आपका जहाज़। क्लियर। चलिए अगले पॉइंट पे चलते हैं दोस्तों। अगला पॉइंट है, वह बल जिसके कारण किसी गतिशील वस्तु में केंद्र से दूर भागने की प्रवृत्ति होती है वह अपकेंद्रीय बल कहलाती है, और वह आभासी बल है जो अपकेंद्रीय बल के समान तथा विपरीत दिशा में कार्य करता है। एक एग्जाम्पल और दिया कि डोरी से बंधे हुए एक पत्थर को यदि हम तेजी से वृत्त में घुमाया जाता है और घुमाने के समय डोरी टूट जाए तो वो पत्थर उड़ जाता है और वृत्तीय गति का उदाहरण है। दोस्तों आप लोगों ने कभी भी छोटे में या बचपन में कभी भी आप लोगों ने एक एक्सपेरिमेंट किया हो कि हम करते क्या, एक पत्थर को लेते हैं और उसको एक कपड़े में लपेट लेते हैं और गोल गोल घुमाते हैं। जब गोल गोल घुमाएंगे तो आप उसको कौन सी गति दे रहे हैं, तो वो आपकी वृत्तीय गति दे रहे हैं। और अचानक से वो दोस्तों या रस्सी जो कपड़ा है वो आपका टूट जाए या वो जो पत्थर आपका डला वो निकल जाए, तो वो यानी कहाँ हो जाएगा, वो डोरी जब टूट जाती है तो पत्थर जो होगा वो आपके दोस्तों वृत्तीय गति करते हुए करते हुए पत्थर तो उड़ जाएगा और वहाँ पर दोस्तों कौन सी गति हो जाएगी, वृत्तीय गति हो जाएगी, क्योंकि आपने उसको गोल गोल घुमाया वृत्ताकार में और वो पत्थर आपका उड़ जाएगा। अगला पॉइंट है, जब कोई कण किसी वृत्ताकार मार्ग पर गति करता है और प्रारंभिक और प्रारंभिक स्थिति के सापेक्ष कण के जितने कोण से घूमता है उसे हम कोणीय विस्थापन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, कोणीय विस्थापन या एंगुलर डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। कोणीय विस्थापन का मात्रक दोस्तों काफ़ी बार एग्जामिनर पूछता है, रेडियन होता है और यह एक सदिश राशि है। कोणीय विस्थापन का मात्रक क्या होता है, रेडियन, और रेडियन एक कैसी राशि है, रेडियन एक सदिश राशि है। हमेशा याद रखिएगा। ये पॉइंट को मैं ब्रैकेट में एक बार बंद कर देता हूँ ताकि आप स्क्रीनशॉट ले लें और इसका नोट्स में जरूर इंपॉर्टेंट पॉइंट बना के लिख लीजिएगा। कोणीय विस्थापन का मात्रक क्या होता है, रेडियन, और इसका राशि जो होती है वो कौन सी होती है, सदिश राशि। क्लियर। चलिए, जब किसी वस्तु को क्षैतिज में किसी कण पर फेंका जाता है तो फेंकने वाला फेंकने के बाद वह गुरुत्वाकर्षण बल के अधीन वक्रीय गति करता है और यहाँ वायु के प्रतिरोध का शून्य या नग्न मानते हुए यानी कि ना के समान मानते हुए प्रक्षेप गति प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं। और प्रक्षेप गति के जैसे उदाहरण कौन कौन से हो गए, जैसे कि हवाई जहाज से गिराया गया बम, तोप से छूटा गोला और धनुष से छूटा बाण, यानी कि आपके दोस्तों सेम पोजीशन में है। कैसे, यानी युद्धक क्षेत्र में दोस्तों जिसको हम यूज करते हैं, हवाई जहाज से बम गिराएंगे, तोप से गोला छोड़ेंगे और धनुष से बाण छोड़ेंगे, यानी कि आपके ये युद्धक क्षेत्र के हो गए। अब प्रक्षेप, जिसे कि हम प्रक्षेप क्या होते हैं, प्रक्षेप गति, प्रक्षेप गति की हम बात की जाए तो प्रक्षेपास्त्र, प्रक्षेपास्त्र बोलते हैं दोस्तों मिसाइल को, तो मिसाइल यानी प्रक्षेप है, तो आप समझ सकते हो ये आपके सभी युद्धक क्षेत्र के उदाहरण हैं। क्लियर। अगला है न्यूटन के गति के नियम, न्यूटन लॉ ऑफ मोशन। सन सोलह सौ सतासी में भौतिकी के जो पिता कहे जाते हैं, भौतिक के जनक कौन है, न्यूटन है। इनकी पुस्तक का नाम है प्रिंसिपिया में गति संबंधी अपने विचारों को तीन नियमों के रूप में उन्होंने बताया था। न्यूटन के प्रथम गति के नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु विरामावस्था या स्थिर अवस्था में है तो वह विराम अवस्था में ही रहेगी, या वह एक समान चाल से सीधी रेखा में चल रही है तो वो वैसे ही चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई भी बाह्य बल कार्यरत ना हो, कोई भी उस पर बाह्य बल कार्य ना करे। प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं या दोस्तों गैलीलियो का नियम भी कहते हैं। न्यूटन के प्रथम नियम को क्या कहते हैं, जड़त्व का नियम भी कहते हैं और गैलीलियो का नियम भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। और न्यूटन के प्रथम नियम के उदाहरण भी हैं या जड़त्व के कुछ उदाहरण हैं या दोस्तों गैलीलियो के उदाहरण हैं। धूल लगे हुए कपड़े, कंबल, कारपेट आदि को डंडे से पीटने पर उसमें दोस्तों धूल के कण कैसे हो जाते हैं, अलग अलग हो जाते हैं। चलती हुई मोटर कार में अचानक रुकने पर उसमें बैठा यात्री होता है वो आगे की ओर झुक जाता है। जब अचानक से हम ब्रेक लगाते हैं ना तो क्या हो जाता है, हम आगे की ओर झुक जाते हैं। और अचानक से दोस्तों यदि गाड़ी चल जाए तो हम पीछे की ओर झुक जाते हैं। जैसे कि इसमें सेकंड एग्जाम्पल, थर्ड एग्जाम्पल दिया कि ठहरी मोटर या रेलगाड़ी अचानक चल पड़ने पर उसमें बैठने यात्री होता है वो पीछे की ओर झुक जाता है। ये न्यूटन का गति विषयक प्रथम नियम, जड़त्व का नियम, गैलीलियो का नियम कहते हैं। पेड़ की शाखाओं को जोर जोर से हिलाने पर उस पर लगे फल टूट कर गिर पड़ते हैं, ये भी आपका एक न्यूटन का गति विषयक प्रथम नियम है। क्लियर। चलिए अगला है नाभिकीय विखंडन तथा नाभिकीय संलयन, जिसको बोलते हैं न्यूक्लियर फिजन एंड फ्यूजन। आप लोगों को पता होगा कि नाभिकीय विखंडन क्या होता है, नाभिकीय संलयन क्या होता है, जो कि आप लोगों ने पढ़ा होगा हाइड्रोजन बम और परमाणु बम के बारे में। किसी भारी नाभिक के दो या दो से अधिक हल्के नाभिक में टूटने की प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं, जिसको न्यूक्लियर फिजन कहते हैं, जिससे अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। आप लोग जानते हैं कि परमाणु बम से कई गुना ज़्यादा खतरनाक क्या होता है, हाइड्रोजन बम। क्या होता है दोस्तों, हाइड्रोजन बम। अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट दिया गया है, जब यूरेनियम बानवे यू दो सौ पैंतीस, जब यूरेनियम बानवे यू दो सौ पैंतीस को न्यूट्रॉन के बाहर, न्यूट्रॉन के प्रहार द्वारा विखंडित किया जाता है तो यूरेनियम के नाभिक बेरियम तथा क्रिप्टॉन के दो खंडों में विभाजित होते हैं। और परमाणु बम को बनाने के लिए यूरेनियम बानवे यू दो सौ पैंतीस तथा प्लूटोनियम चौरानवे पी यू दो सौ उनतालीस का प्रयोग किया जाता है, जो कि नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर आधारित है। दोस्तों हमेशा याद रखिएगा, एक आपका होता है नाभिकीय विखंडन, दूसरा होता है आपका नाभिकीय संलयन।
एक होता है परमाणु बम और एक होता है हाइड्रोजन बम। परमाणु बम जो होता है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, लेकिन परमाणु बम से कई गुना ज़्यादा, कई हजार गुना ज़्यादा खतरनाक होता है हाइड्रोजन बम, क्योंकि परमाणु बम जो होता है वो दोस्तों आपका नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है, जबकि हाइड्रोजन बम आपका दोस्तों नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है, जो कि आपको बता दें कि परमाणु बम से कई गुना ज़्यादा खतरनाक होता है। एग्जामिनर क्वेश्चन उठा के यही पूछता है कि परमाणु बम किस पर आधारित है, नाभिकीय विखंडन पर कि नाभिकीय संलयन पर। हाइड्रोजन बम किस पर आधारित है, नाभिकीय विखंडन पर या नाभिकीय संलयन पर। तो आपको पता होना चाहिए कि हाइड्रोजन बम आपका नाभिकीय संलयन पर आधारित है और परमाणु बम आपका नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। क्लियर। चलिए अगला है, नाभिकीय रिएक्टर एक ऐसा संयंत्र है जिसमें विखंडनीय पदार्थ में स्वपोषित नियंत्रित संकरा अपक्रिया चलाई जाती है तथा ऊर्जा प्राप्त की जाती है। इस ऊर्जा का उपयोग अनेक कार्यों में किया जाता है, जैसे का ईंधन, फ्यूल, मंदक जिसको मॉडरेटर बोलते हैं, शीतलक कूलन हो गया, नियंत्रक छड़ें हो गई, कंट्रोल रॉड्स भी इसको बोलते हैं। इससे प्राप्त नाभिकीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा प्राप्त करते हैं और रिएक्टर में दोस्तों अनेक प्रकार की समस्थानिक उत्पन्न किए जाते हैं, जिसका उपयोग हम चिकित्सा, विज्ञान, कृषि आदि के क्षेत्रों में करते हैं। क्लियर। चलिए अगला है दोस्तों नाभिकीय रिएक्टर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी, ये भी आप लोगों को पता होनी चाहिए, आपको भी दोस्तों ये जानकारी जो है पता होनी चाहिए। पहला यह है कि रिएक्टर में मंदक के रूप में भारी जल या ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है और मंदक रिएक्टर में न्यूट्रॉन की गति को यदि हम धीमा करते हैं, रिएक्टर में ईंधन के रूप में यूरेनियम 235 और प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस का प्रयोग किया जाता है। रिएक्टर में नियंत्रक छड़ के रूप में कैडमियम जिसको सीडी और बोरान छड़ का उपयोग करते हैं, जिसकी सहायता से नाभिक के विखंडन के दौरान निकलने वाले तीन नए न्यूट्रॉन में से दो को अवशोषित कर लिया जाता है। जब दो या दो से अधिक हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं और अत्यधिक ऊर्जा विमुक्त करते हैं, तो इस प्रक्रिया को हम नाभिकीय संलयन कहते हैं, जिसको न्यूक्लियर फ्यूजन, जो कि आपका हाइड्रोजन बम इसी पर कार्य करता है। सूर्य एवं तारों से प्राप्त ऊर्जा एवं प्रकाश का स्रोत भी नाभिकीय संलयन ही है। आप लोगों को देखते देखा होगा कि जो तारे होते हैं वो आसमान में हमें लगता है दोस्तों जब इतनी ऊंचाई पर स्थित है, चंद्रमा से भी कई गुना ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित है, तब दोस्तों वो टिमटिमाते हैं। कुछ तारे हमें बहुत ही ज़्यादा चमकते हुए दिखाई देते हैं। तो ये सभी क्या, ये आपके तारे जो हैं, सूर्य है, ये सभी आपके दोस्तों नाभिकीय संलयन पर ही आधारित हैं। सूर्य भी आपका दोस्तों नाभिकीय संलयन पर आधारित है। नाभिकों को संलयित करने के लिए करीब दस की घात आठ केल्विन के उच्च ताप तथा अत्यंत उच्च दाब की आवश्यकता होती है। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन बम है, जो कि भारी हाइड्रोजन नाभिकों के संलयन पर आधारित। देखिए मैंने आपको अभी स्टार्टिंग में बताया था, परमाणु बम किस पर बताया था? परमाणु बम नाभिकीय विखंडन, हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर। संलयन अति उच्च दाब अति उच्च ताप पर होता है, अतः संलयन बम के साथ एक विखंडन परमाणु बम को प्रज्वलन के रूप में प्रयुक्त करना पड़ता है। और हाइड्रोजन बम में संलयन की प्रक्रिया एक अनियंत्रित प्रक्रिया है जिसका उपयोग विध्वंसकारी हो सकता है। देखिए वही बात कहा गया है ना कि परमाणु बम से कई गुना ज़्यादा खतरनाक होता है। परमाणु हाइड्रोजन बम एक ऐसा बम है जिसको दोस्तों आप कभी भी अनियंत्रित प्रक्रिया है, आप एक बार परमाणु बम को नियंत्रित तो कर सकते हो, लेकिन हाइड्रोजन बम को आप नियंत्रित नहीं कर सकते हो। ये क्या है? अनियंत्रित प्रक्रिया जो कि बहुत ही ज़्यादा विध्वंसकारी है। क्लियर। चलिए अगला पॉइंट है माप तौल के कुछ विभिन्न मात्रक दिए गए हैं, जो कि अब आप लोगों के हम अंतिम प्रश्न पर चल रहे हैं। आप सभी को पता होगा कि लंबाई का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है, ये तो सभी को पता ही होगा, और इसको स्मॉल एम से प्रदर्शित करते हैं। द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है, किलोग्राम होता है, आप सभी को पता है, केजी हो गया। समय का मात्रक क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, क्योंकि जो सबसे छोटी इकाई होती है ना, सेकंड। कार्य तथा ऊर्जा, कार्य का मात्रक जूल होता है, ऊर्जा का मात्रक भी जूल होता है। तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य को किससे प्रदर्शित, एंगस्ट्रॉम, एंगस्ट्रॉम जो होता है ना, इसको हम तरंग दैर्ध्य से दोस्तों डिनोट करते हैं। क्लियर। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हो, मुझे पता है कि आप लोगों को ये पहले से ही पता होंगे। चलिए अब हम दोस्तों अंतिम पृष्ठ पर दोस्तों पहुंच चुके हैं। इसके बाद दोस्तों बस आपके यही कुछ भौतिक संबंधी खोजें हैं और आपके दोस्तों कुछ मात्रक हैं, और इसके बाद आपका दोस्तों रसायन विज्ञान यहाँ से आपका स्टार्ट हो जाता है। अगला पॉइंट है दोस्तों हमारा प्रदीप्त घनत्व। प्रदीप्त घनत्व का दोस्तों मात्रक क्या होता है? यहाँ पर दोस्तों जो बुक का जो पीडीएफ आया वो हल्का सा दोस्तों तिरछा आया हुआ है, लेकिन मैं आपको बोल दे रहा हूँ तो अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा। प्रदीप्त घनत्व का जो दोस्तों मात्रक होता है वो लक्स होता है। क्या होता है? लक्स। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है दोस्तों? एम्पियर होता है। ऊष्मागतिकी ताप का मात्रक क्या होता है? केल्विन, यानी कि के। ज्योति फ्लक्स का मात्रक दोस्तों ल्यूमेन होता है, एल एम जिसको बोलते हैं, लक्स को एल एक्स से। क्लियर। अगला आता है विद्युत धारिता, जिसको फैराडे, फैराडे ने विद्युत धारिता का नियम दिया था, तो उसका मात्रक भी दोस्तों फैराड हो जाता है। विद्युत प्रतिरोध को दोस्तों हम किससे प्रदर्शित करते हैं? ओम से प्रदर्शित करते हैं। विभवांतर का मात्रक क्या हो जाएगा दोस्तों? वोल्ट हो जाएगा। पृष्ठ तनाव न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन प्रति मीटर होता है। शक्ति का मात्रक क्या होता है दोस्तों? मैंने वाट बताया था, अभी बताया था, अभी आपको स्टार्टिंग में। दाब का मात्रक क्या बताया था? न्यूटन, न्यूटन या दोस्तों पास्कल भी कह सकते हैं। कोणीय संवेग का मात्रक क्या बताया था? किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकंड बताया था, किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकंड। नेक्स्ट आता है आपका संवेग, संवेग का मात्रक क्या बताया था? किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड बताया था। आवेग का न्यूटन सेकंड बताया था मैंने आपको। जड़त्व आघूर्ण किलोग्राम किलोग्राम वर्ग मीटर, किलोग्राम वर्ग मीटर ये आपका जड़त्व आघूर्ण का मात्रक होता है। आवृत्ति का मात्रक सभी को बताया तो पता होगा, हर्ट्ज होता है। कोणीय वेग का रेडियन प्रति सेकंड होता है। चाल का मीटर प्रति सेकंड होता है। आयतन का दोस्तों घन मीटर होता है, यानी हम बोल सकते हैं मीटर क्यूब, मीटर क्यूब बोल सकते हैं। चलिए अगला है आपका क्षेत्रफल का एम स्क्वायर वर्ग मीटर भी बोल सकते हैं। बल का मात्रक न्यूटन हो गया, दाब का मात्रक पास्कल हो गया। ठोस कोण को स्टेरेडियन से प्रदर्शित करते हैं और कोण का मात्रक क्या होता है? रेडियन। ठोस कोण का स्टेरेडियन, कोण का रेडियन, कोण में रेडियन आ गया, ठोस कोण दो बार जुड़ गए तो स्टेरेडियन बड़ा नाम हो गया, याद रख सकते हो आप आसानी से। अगला है ज्योति तीव्रता, कई बार एग्जाम में पूछता है। ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है कैंडेला। क्या होता है दोस्तों? कैंडेला। हमेशा याद रखिए ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला होता है और आपका जो ज्योति फ्लक्स होता है ये किसका मात्रक ल्यूमेन होता है, कंफ्यूज नहीं होना आपको, ठीक है। अगला पॉइंट है भौतिक संबंधी महत्वपूर्ण खोजें, कि किसकी खोज किस वैज्ञानिक ने की और कब की। ये आपके दोस्तों कुछ ही हैं जो कि भौतिक संबंधी महत्वपूर्ण खोजें हैं, जो कि हमारा अंतिम पॉइंट है।
परमाणु की खोज किसने की थी दोस्तों? सभी को पता होगा, जॉन डाल्टन ने। जॉन डाल्टन ने किसकी खोज की थी दोस्तों? परमाणु की खोज की थी।